Hello and very warm welcome friends, हम आ चुके हैं बायोलॉजी के previous year railway group D के लाइव सेशन को लेकर। तो चलिए हम लोग बिना समय गंवाए शुरू करते हैं रेलवे के बायोलॉजी के पूछे गए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को, जो इस साल भी पूछे जाने की पूरी उम्मीद है, क्योंकि ये क्वेश्चन है most repeated questions of railway group D. चलिए शुरू करते हैं सेशन को। अपना पहला सवाल क्या कह रहा है देखते हैं। अपना पहला सवाल है कि निम्न में से किस जीव को शरीर कोशिकाओं की दो परतों से बना होता है? तो ध्यान रखना है कि हाइड्रा, हाइड्रा की जो शरीर होती है वो दो कोशिकाओं के दो परतों से बनी रहती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसे दिमाग में रखना है, इसे ध्यान में रखना है। देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अपना अगला प्रश्न कह रहा है कि प्राकृतिक गैस का निर्माण मृदा के नीचे जल में जैविक पदार्थों के अपघटन द्वारा होता है। तो अपघटन का यह कार्य निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ध्यान रखना है कि अपघटन का यह कार्य एनएरोबिक बैक्टीरियाज के कारण होता है, जो प्राकृतिक गैस से क्या बनाते हैं, तो ये आ, पेट्रोलियम का या मृदा जो होते हैं उनसे उसका निर्माण होता है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न यह कह रहा है कि मानव कोशिकाओं में लिंग गुणसूत्र के कितने युग में उपस्थित होते हैं? तो ध्यान रखना है कि सेक्स क्रोमोसोम्स के एक ही मात्र गुणसूत्र उपस्थित होते हैं। ध्यान रखना, ये बहुत बार पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला सवाल क्या कह रहा है? अपना अगला सवाल है कि अंडप का एक हिस्सा है जो पराग के लिए ग्रहणशील संरचना के रूप में कार्य करता है। तो स्टिग्मा वर्तिकाग्र जो है वो एक अंडप का हिस्सा है जो पराग के लिए ग्रहणशील संरचना के रूप में कार्य करता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रेलवे का। क्या कह रहा है क्वेश्चन? कह रहा है कि जीवाश्म ईंधन में कार्बन और डैश प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। तो जीवाश्म ईंधन में कार्बन और हाइड्रोजन, क्योंकि हाइड्रोकार्बन आप बार बार पढ़ते हो हाइड्रोकार्बन, तो किसी भी जीवाश्म में हाइड्रोकार्बन ही पाए जाते हैं। जैसे पेट्रोलियम में भी हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, मोमबत्ती में भी हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, केरोसिन में भी हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि मानव हृदय के ऊपरी दो कक्ष को क्या कहा जाता है? तो आपको पता है कि मानव हृदय के टोटल चार कक्ष होते हैं। तो पूछ रहा है कि ऊपरी दो कक्ष को क्या कहा जाता है? तो ध्यान रखना है कि ऊपरी दो कक्ष जो होते हैं वो एट्रिया कहलाते हैं, एट्रियम कहलाते हैं, जबकि नीचे वाले जो दो कक्ष होते हैं इसको आप क्या बोलते हैं? इसको आप वेंट्रिकल बोलते हैं। एट्रिया को हिंदी में क्या बोलते हैं? तो आलिंद बोलते हैं, और वेंट्रिकल को हिंदी में क्या बोलते हैं? तो निलय बोलते हैं। फिलहाल सवाल यह था कि मानव हृदय के ऊपरी दो कक्षों को क्या कहा जाता है? तो आर्ट्रिया कहा जाता है। यहीं से इम्प्योर ब्लड अंदर आता है और यहीं से प्योर ब्लड पूरे शरीर से जाता है। ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे। अपना अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अपना अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा कथन सत्य है भाई? तो चलिए देखते हैं। अपना पहला कथन कह रहा है कि टिड्डों तथा कुछ अन्य कीटों के नरों में सिर्फ चार लिंग गुणसूत्र सेक्स क्रोमोसोम होते हैं। जी बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। किसी नर में एक एक्स गुणसूत्र और दो वाई गुणसूत्र होते हैं। जी बिल्कुल नहीं, एक एक्स और एक वाई ही होता है, ये दो वाई कहाँ से हो गया? तीसरा है कि मानव में छियालीस गुणसूत्र होते हैं, जिनमें से बयालीस इक्कीस जोड़े आलिंगी गुणसूत्र होते हैं, यह भी बहुत गलत बात है, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। और चौथा कह रहा है कि द्विगुणित जीव जिसमें लिंग अलग-अलग होते हैं, कि द्विगुणित कोशिकाओं में गुणसूत्रों का एक विशेष जोड़ा होता है जो लिंग का निर्धारण करता है और इन्हें हम लिंग गुणसूत्र कहते हैं। जी बिल्कुल सही बात है, जो अपना एक गुण होता है एक्स और वाई जो पुरुषों में पाया जाता है, बेसिकली यही एक्स वाई जो होता है वो क्या करता है, आपके गुण को निर्धारित करता है, बच्चे का क्या, अ, सेक्स होने वाला है वो डिटरमाइन करता है। अगला प्रश्न है कि नग्न जीवी होते हैं हैज नेक्ड सीड, तो कौन से नग्न जीवी होते हैं? तो पाइनस, बेसिकली पाइनस जो होता है वो एक नग्न जीवी सीड है, नेक्ड सीड होते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, निम्न में से कौन कौ, किसकी कमी से रिकेट्स बीमारी होती है? तो ध्यान रखना है विटामिन डी की कमी से रिकेट्स की बीमारी होती है। कई बार पूछा गया है कि रिकेट्स की बीमारी किसके कारण होती है, तो विटामिन डी के कारण होती है। अगला प्रश्न है कि महिलाओं में यौवन की शुरुआत किससे होती है? तो सही जवाब है रजोदर्शन, मेनार्की। मेनार्की जो होता है यहीं से महिलाओं में पवेट्री की स्टार्टिंग होती है। अगला प्रश्न है कि एक टेंडन किससे बना होता है? टेंडन इज मेड ऑफ, तो ध्यान रखना है टेंडन जो होता है वो कोलेजन फाइबर का बना हुआ होता है। टेंडन जो होता है वो कोलेजन फाइबर का बना होता है। इसमें दो चीज़ ध्यान रखना है, टेंडन और लिगामेंट क्या होता है, ये कई बार पूछा जाता है, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बढ़ते हैं आगे। अपना अगला सवाल है कि मादाओं में अंडाणु उत्पादन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इसे ओजेनेसिस कहते हैं, ओजोनेसिस या अंडजनन कहा जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दिमाग में रखना है। आगे बढ़ें उससे पहले हम आपको बता दें, अनअकैडमी लेकर आया है आप सभी लोगों के लिए एक सुनहरा अवसर। ये सुनहरा इसलिए है क्योंकि यहाँ आपको मिल रहा है एशिया के, यहाँ आपको मिल रहा है भारत के सबसे बेहतरीन अच्छे अच्छे टीचरों के टीम से पढ़ने का मौका। और ये जो शिक्षक होंगे आपको पढ़ाएंगे वो सारे अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट, जिससे आपका ग्रुप डी का एग्जाम निकालने का सपना हो सकता है बिल्कुल ही पूरा। इतना ही नहीं, रेलवे और भी कई प्रकार के सिलेबस को चला रहा है अनअकैडमी, आप उससे भी जुड़ सकते हैं। क्या होगा प्रक्रिया जुड़ने का, आपको डाउनलोड करना पड़ेगा हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन से अनअकैडमी के चैनल को, अनअकैडमी के ऐप को। वहाँ जब आप कोई कोर्स परचेज करते हैं तो वहाँ पर अगर आप हमारा ये code AS2021 डालते हो तो इस कोर्स के परचेजिंग में भी आपको मिलता है 10% तक का डिस्काउंट, जो है बिल्कुल आप लोगों के लिए एक हमारे तरफ से गिफ्ट वाउचर समझ लीजिए, क्योंकि आपको निकालना है रेलवे ग्रुप डी और हमारा तो केवल एक ही लक्ष्य है कि आप निकालो रेलवे ग्रुप डी। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा सांस लेने को नियंत्रित करता है? तो मज्जा, मेडुला जो है वो सांस लेने की प्रक्रिया को नियंत्रित करता है, ध्यान रखना है। अगला सवाल है कि उत्तक रक्त वाहिका को व्यास को बदल देता है, tissue changes the diameter of a blood vessel, तो याद रखना है कि वो मसल्स में बदल देता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जो मसल टिश्यूज होते हैं वो डायमीटर ऑफ ब्लड वेसल्स को चेंज कर देते हैं। अगला सवाल है कि एक नवजात बालिका का कोशिका में गुणसूत्र का कौन सा संयोजन होता है। तो ध्यान रखना है कि कोई भी बालक हो या बालिका हो, उसमें हमेशा बालिका अगर है तो उसमें एक्स एक्स होता है, जबकि पुरुष में क्या होता है, एक्स और वाई होता है। दिमाग में रखना और ध्यान में भी रखना है। अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में किस कोशिकांग को कोशिका का प्रोटीन फैक्ट्री कहते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, ध्यान रख लो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कई बार हमारे हिसाब से तो हजारों बार ये सवाल पूछा गया है कि protein factory of the cell किसे कहा जाता है, तो राइबोसोम को कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला सवाल क्या कह रहा है, अगला सवाल कह रहा है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले ऑक्सीजन छोड़ने वाले प्रथम प्रकाश संश्लेषक जीव कौन थे, तो वो थे साइनोबैक्टीरिया। साइनोबैक्टीरिया जो थे उन्होंने ही पहली बार ऑक्सीजन छोड़ना शुरू किया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि बताइए क्या सही है। मेंडल पहला वैज्ञानिक था जिसने 1886 में जीन के विरासत के रूप में देखा। जी नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। डीएनए अणु को दो सर्पिल सीढ़ियों की तरह एक दोहरी पेचदार संरचना बनाने वाले दो लंबे पॉलीन्यूक्लियोटाइड रेशाओं के बने होते हैं। बिल्कुल सही बात है, कुछ इस प्रकार के जीन होते हैं, डीएनए होता है जिसमें ये पॉलीन्यूक्लियोटाइड होता है जो इससे बना हुआ होता है रेशा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न कह रहा है कि मनुष्य में पाया जाने वाला श्वसन पिगमेंट क्या है, तो ध्यान रखना है हीमोग्लोबिन जो है मनुष्यों में पाया जाने वाला श्वसन पिगमेंट है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि मटर के पौधों में पाया जाने वाला गुण निम्नलिखित में कौन सा नहीं है, तो ध्यान रखना है कि झुर्रीदार बीज, रिंकल्ड ब्रिज जो होते हैं, सीड्स जो होते हैं, वो मटर के पौधों में पाए जाने वाले गुण नहीं है। अगला सवाल है कि निम्नलिखित में कौन सा एंजाइम अग्नाशय द्वारा स्रावित होता है, तो ध्यान रखना है ट्रिप्सिन। ट्रिप्सिन ऐसा एंजाइम है जो किसके द्वारा स्रावित होता है, तो ये अग्नाशय मतलब कि पैनक्रियाज के द्वारा स्रावित होता है, बाहर निकलता है। अगला प्रश्न है कि डीएनए का एक खंड जो एक प्रोटीन की जानकारी प्रदान करता है उसे क्या कहते हैं, उसे जीन कहते हैं। जीन कहा जाता है डीएनए के एक पार्ट को। दिमाग में रखना और बहुत ही ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न यह कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा विखंडन द्वारा पुनः उत्पन्न हो सकता है, तो स्पाइरोगायरा। स्पाइरोगायरा जो है वो विखंडन के द्वारा पुनः उत्पन्न हो सकता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अपना अगला प्रश्न कह रहा है कोशिका विभाजन से संबंधित है, dash is connected with cell division, तो साइटोकाइनिन जो है वो कोशिका से संबंधित है। याद रखना है कि सेल, सेल डिवीजन से कौन रिलेटेड है, तो साइटोकाइनिन इससे जुड़ा हुआ है। अगला प्रश्न है कि पुष्प के मध्य में स्थित डैश मादा प्रजनन भाग कहलाता है, तो पुष्प के मध्य में स्थित अंडप या कार्पेल मादा प्रजनन भाग कहलाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए हम आगे बढ़े, उससे पहले हम आपको बता दें हमारी टीम ने बनाया है रेलवे ग्रुप डी के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को सेलेक्ट करके एक BRAHMASTRA जो है आप लोगों के लिए एक श्योर सक्सेस शॉर्ट बुक। तो अभी तुरंत आप इस किताब को परचेज कर सकते हैं, जिसमें स्पीडी भी है, 6000 प्रश्नों का संग्रह है, जिसमें करंट अफेयर भी है, जनरल साइंस भी है, और हर एक वो चीज़ है जो आपको ग्रुप डी के एग्जाम में सक्सेस होने के लिए चाहिए। इसका लिंक आपको मिलेगा हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में, आप जाएं वहां से इस pdf को आप डाउनलोड कर लें। अभी के लिए बस इतना ही मित्रों, धन्यवाद।